आउज हम बनाने वाले हैं बिना चीनी की खीर मेरे साथ बने रही है और देखते रही है अगर आप वीडियो को skip करकर के देखेंगे तो आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि चीनी की जग्या यहाँ पर क्या इस्तेमाल हुआ वीडियो को बिल्कुल भी skip न करें चैवल होता है उस हम खीर बनायेंगे हमने चावलों को अच्छे से धोकर दहुते अच्छे से भोकर उसका पानी दो तिन वर दोकर उसके पानी को निकाल दिया है और सिरफ चावल को भीगा हुआ हमने एक घंटे के लिए छोड़ दिया था इसी चावाल से हम बनाएंगे खीर हमने ले लिया है कुछ ड्राइफ फ्रुट्स इन ड्राइफ फ्रुट्स को हमने कडाई में हमने देजी घी डाल दिया है इस घी में हम इसको अच्छे से फ्राइब करें ड्राइफ फ्रुट्स अच्छे से घी में भुन चुके हैं अब हम इने निकार लेते हैं गीले करके रखे थे भीगो के नहीं गीले करके रखे थे उनको हम डाल देंगे वो बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे और मिक्सी में इसको दरदरा पीस लेंगे देखिए चावलो को हमने दरदरा पीस लिया है वे समझ लीजिए हर चावल के दो या तीन टुकड़े हो चुके हैं अब इसी से बनाएंगे हम खीर अब हमने उसी पैन में जिसमें हमने चावलो को फ्राई किया था घी के साथ उसी में हम दूद को डाल देंगे यह लगवग एक किलो दूद है जैसे ही दूद में उबाल आने लगे हम चावलो को जो हमने दरदरा पीस रखा था इसमें डाल देंगे और मिला देंगे और इसको कॉंटिन्यूजली चलाते रहेंगे नहीं तो यह तले से लग सकता है खीर बनाने का यही एक वह है कि इसके लिए आपको वहीं पर खड़े होकर इसको बनाना पड़ेगा इसको छोड़के नहीं जा सकते आप छोड़के भी अगर आपको एक मिनुट के लिए जाना हो तो इसको फट्ची को इसके अंदर डाल के जाएं अच्छा अभी इसी भी जब तक यह चावल इसमें पक रहे हैं हम अपना एक काम कर लेते हैं इसमें मैंने लिया है यह चावल का आटा है इस चावल के आटे को गरम दूद के साथ बना के हम ये गरम को डाल के मैंने बना लिया है इसको हम साइड में रख लेंगे इसको बताएंगे कि क्या करना है चावल को डाले हुए अभी पांच या साथ मिनिट ही हुए है चावल हमारे गल चुके है चावल के इतने जल्दी गलने का कारण क्या है क्योंकि हमने चावलों को पहले एक गंटे के लिए भीगो दिया था फिर उसके बाद हमने उसको घी में फ्राइ किया और फिर उसको आधे आधे टुकडो में हमने ग्राइन्ट कर दिया यह देखिए, अब हम इसमें डालेंगे मीठा, हमेशा याद रखें, जब भी खीर बनाएं, मीठा तब तक न डालें, जब तक कि चावल न पक जाए, जैसे ही चावल पक जाएगा, उसके बाद ही हम उसमें मीठा एट करेंगे, और अगर हमने बिना चावलों के पकाए, मीठ नहीं, वो सकती रह जाएंगे, इसलिए मीठा डालने से पहले यह श्योर हो जाना चाहिए, कि चावल आपके गले हैं या नहीं, और इसको लगातार चलाते रहेंगे, क्योंकि जैसे जैसे इसकी थिकनस बढ़ती रहेगी, इसके नीचे लगने का डरूतना ही बनता रहेगा अब इस स्टेज पर, क्योंकि हमारे चावल भी गल चुके हैं और इसकी क्वांटिटी भी अब काफी कम हो गई है, तो अब हम क्या करेंगे, यह जो हमने चावल को जो दूद में भीगो के, हमने चावल के पाउडर को जो हमने दूद में ऐसे भीगो के रखा हुआ था, पा आप रबड़ी खा रही है, इसको भी तुरंट इसके डालते ही, इसको मिलाना शुरू कर देंगे, यह खीर अपने आप में इतनी थिक बनेगी कि आपको मिल्क मेड़ वगर डालने की कोई जरूरत नहीं है, यह अपने आप में ही इतनी थिक बनेगी, पानी-पानी सा छोड आपको यह नहीं लगेगा, यह कुछ छोटी-छोटी टिप्स हैं, इनको आप फॉलो करके बनाएंगे, तो खीर एक तो बहुत जल्दी बनेगी, दूसरी, गाड़ी, हमने एक किलो दूद की यह खीर हम बना रहे हैं, फुल क्रीम दूद है, और इस कटोरी का ही एक कटोरी आप चावल समझ लीजिए, इतने ही चावल से हम बना रहे हैं, चावल ज्यादा मत दीजिएगा, ज्यादा चावल हो जाने से फिर टेस नहीं आता है, फिर चावल चावल ही पता चलता है, एक कटोरी चावल हो, एक किलो दूद हो, यह रेशो आप याद रखें, इसको तो आप सभी लोग जानते हैं, यह हैं बताशे, इसी से हम खेर बनाएंगे, चीनी से नहीं बना रहे हैं, बताशे से बना रहे हैं, अभी इसको एड़ कर देंगे, और कॉंटिन्यूजरी चलाते रहेंगे, मीठा हम बहुत ज्यादा खाना पसंद नहीं करते हैं, उसी अनुसार ही दे रहे हैं, आप अगर ज्यादा मीठा खाना पसंद करें, तो बताशो की कॉंटिटी बढ़ा सकते हैं, घी में तल के रखे हुए थे, उनमें से आधे दे देंगे, आधे छोड़ देंगे, ये गार्निशिंग के कमाएंगे, केसर के कुछ आठ-दस रेशो को हमने घरम दूद में भिगो के रख दिया था, जैसे हमने खीर लाने शुरूगी थी तब ही रख दिया था, घी खुगो के, तो ये भी हम से कमाएंगे, केसर को जो हमने भिगो रख था इसको भी हम इसमें मिला देंगे, किता सुन्दर इसका कलर आया है ये चार हरी इलाइची को मैंने दो मिनिट के लिए पानी में भिगो कर उसको पीस लिया था अब इसको डप लेंगे मिला लेंगे और तुरंत इसके ढखकन को बंद कर दोगे नहीं तो इसकी खुश्बू चली जाएगी बाहर इसकी खुश्बू को हमने बहार नहीं निकलने देना है इसको हम और एक मिनिट के लिए पाका लेंगे और फिर गैस को बंद कर देंगे खीर हमारी काफी ठंडी हो चुकी है और इसकी ठिकना भी बढ़ चुकी है आपको ठिक हो गई है अब कर लेंगे इसकी प्लेटिंग अपने घर पर जरूर बनाएं बहुत ही जल्दी बन जाने वाली खीर है बस इन छोटे छोटे ट्रिक्स के साथ अगर आप इसको बनाएंगे तो यह वीडियो अच्छी रगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन दबाना विल्कुल न भूलें धन्यवाद